आज हम अपनी हिंदी की पाठ्थे पुस्तक क्रितिका का पाठ्थ दो जॉर्ज पंचम की नाक पढ़ेंगे जो कि महान कहानिकार कमलेश्वर जीद्वारा लिखा गया है प्रस्तुत कहानी में उस समय की भारतिय सरकार की मानसिक्ता व्यक्त की गई है वर्षों से हम जिनके गुलाम रहे उन अंग्रेजों के भारत से चले जाने पर भी हमारी मानसिक्ता गुलामी की बनी हुई है ब्रिटेन की ठसक इतनी है कि वहां की रानी एलीजबेट के भारत आने पर अपने काम का छोड़कर उनके आग्मन की त्यारी और स्वागत में पूरा सरकारी तंतर लग जाता है और जॉर्ज पंचम की टूटी नाक लगाने के लिए अपनी नाक काटने को ततपर दिखाई देता है इस परकार यह कहानी एक व्यंग्य प्रधान कहानी है बच्चों आप इस कहानी को अपनी पाठ्य पुस्तक में से अवश्य पढ़ें दूसरा मैं आपको इस कहानी का सार रूपी आपको बताने जा रही हूँ प्रिप्याद ध्यान से सुनेंगे इंग्लेंड की रानी अलिजाबेद दूती अपने पती के साथ भारत पधारने वाली थी उनके आगमन की चर्चा रोज लंदन के अखवारों में हो रही थी तैयारियां चल रही थी रानी हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल के दोरे पर कौन-कौन सा सूट पहनेंगी इसे लेकर दरजी परिशान था उनके आने से पहले, रानी के सेक्रेटरी आदिसरक्षों की दुरा लेना चाहते थे फोटोग्राफरों की फोज तैयार हो रही थी इंगलैंड के अखवारों में जो भी खबरे छपती थी वे सब खबरें दूसरे दिन भारत के अखवारों में क्यूभी नजर आती थी कि रानी ने हलके रंग का एक सुंदर सूट बनवाया है जिसका रेशमी कपड़ा हिंदुस्तान से मगवाया गया है जिसका खर्चा 400 पौंड आया है फिर तो रानी के नोक्रों बावर्चियों ख चपने लगी यहां तक कि शाही महल के कुटों की भी तस्वीरें अखवारों में चप गई इस तरह शंक इंग्लेंड में बज रहा था और गूंज हिंदुस्तान में हो रही थी राजधानी में तहलका मचा हुआ था तहलका अर्थात राजधानी को सुंदर बनाने की होड लगी हुई थी देखते ही देखते पूरी दिल्ली की काया पलट होने लगी यानि के दिल्ली को बेहत खूपसूरत सजाया जाने लगा अब मुसीबत क्या थी इंडिया गेट के सामने वाली जोर्ज पंचम की जो लाट की नाक थी वो यकायक गायब हो गई थी हथियार की नाक मूर्तियों से गायब हो गई थी वे तो सारे की सारी मूर्तियां अजायब घरों में पहुंचा दी गई थी किन्तु रानी आये और जोर्ज पंचम की नाक ना हो ये कैसे हो सकता था चिंता बढ़ी मीटिंगे बुलाई गई सभी चिंतिन थे कि यदि नाक नहीं है त गया और मूर्तिकार उपस्थित हुआ उसने सभी उत्रे हुए चेहरे देखे उनकी बुरी हालत देखकर मूर्तिकार की आँखों में आंसु आ गए इतने में मूर्तिकार को एक आवाज सुनाई दी मूर्तिकार जोर्ज पंचम की नाक लगानी है मूर्तिकार ने हामी भरी क नाक लग जाएगी पर मुझे बताना होगा कि इस लाट का पत्थर कहां से लाया गया था यह सुनकर हुक्कामों ने एक दूसरे की और देखा और कलर्क को बुलाकर उसे कामसोप दिया कि पुरातत्व की फाइले देखकर पता लगाओ कि लाट कब कहां बनी पत्थर कहां से ल मेदारी उस पर डाल दी गई मूर्तिकार को फिर बुलाया गया मूर्तिकार ने आश्वासन दिया कि परिशान मत हो ये मैं हिंदोस्तान के हर पहाड पर जाकर ऐसे ऐसे पत्थर खोज कर लाऊंगा कमेटी की जान में जाना गई सभापती ने बड़े गरब से कहा ऐसी क्या और चीज है जो हिंदोस्तान में मिलती ही नहीं हर चीज देश के गरब में चिपी है जुरूरत खोज करने की है खोज करने के लिए मेहनत करनी होगी और इस मेहनत का फल हमें मिलेगा आने वाला जमाना खुश हाल होगा यह चोटा सा भाशन अखवार में चप गया मूर्तिकार पत्थर की खोज में अब निकल पड़ा और कुछ दिन के बाद वह हताश होकर लौट आया वापिस आ गया उसे वैसा पत्थर नहीं मिला उसने सिर लटका कर खबर दी मूर्ति कि हिंदुस्तान का चपा चपा खोज डाला पर इस किसम का पत्थर नहीं मिला यह पत्थर तो कहां का है विदेशी है दूसरे देश का है सभापती तैश में आगे गुसे में आगे बोले लानत है आपकी अकल पर विदेशों में सारी चीजे हम अपना चुके है दिल दिमाग तोर तरीके और रहन सहन अब हिंदुस्तान में बाल डांस तक मिल जाता है जो पत्थर तो पत्थर क्यों नहीं मिल सकता और फिर क्या था सभापती ने फटकार लगाई तब मूर्तिकार ने एक और सला देने के लिए इस शर्त पर कहा कि यह बात अखवार वालों तक ना पहुँचे सभापती की आँखों में कुछ चमक आई पच्चपरासी से सभी दर्वाजे बंद करा दिये मूर्तिकार ने सला दी देश में अपने नेताओं की मूर्तियां भी है अगर आप मुझे इजाज़त दो आप लोग ठीक समझो तो मेरा मतलब है तो जिसकी नाक इस लाट पर ठीक बैठे उसे उतार लाया जाए यह सुनकर कुछ खुशी लोटने लगी सभापती ने धीमे से कहा लेकिन बड़ी होशियारी से यानि कि जिस भी मूर्ति की नाक उतार करके लाओगे किसी को कानोकार खबर नहीं होनी चाहिए मूर्ति कारदेश की दोरे पर निकल पड़ा ठीक है वो चल पड़ा अब उसने क्या किया उसने दादा भाई नोरोजी गोखले तिलक शिवाजी जहांगीर सबकी नाके टटोली गुजरात की और भागा गांधी जी पटेल कि दिसाई की मूर्तियों को परखा फिर बंगाल की और चला वहां गुरुदेव रविंदर नाटे गोर सुभाष चंदर बोस राजा राम मोहन राए सबकी नाकों की नापली फिर बिहार होता हुआ उत्तर परदेशाज आया आजाद बिसमिल नहरू मालविय की लाटों के पास गया घबराट में फिर वो मद्रास पहुंचा जहां तहां मैसूर केरल का दोरा करता हुआ पंजाब पहुंचा और लाला लाजपत्राय और भगस सिंग की लाटों का सामना किया और अंत में दिल्ली पहुंचकर अपनी मुश्किल ब्यान की क्या कहा उसने पूरे हिंद दोस्तान की परिक्रमा कराया सब मूर्तियां देखाया और सब की नाकों का नाप लिया पर जोर्ज पंचम की इस नाक में से सब की नाकें बड़ी निकली मूर्तिकार से यह ब्यान सुनकर सारे हुकाम हताश होकर जुझलाने लगे मूर्तिकार ने आगे और बताया कि मैंने स तुना कि बिहार सेक्रिटेरियर्ट के सामने सन ब्यालिस में शहीद हुए बच्चों की मूर्तिया स्थापित है। शायद बच्चों की नाक फिट बैठ जाए। यह सोचकर वहां भी पहुंचा। पर उन बच्चों की नाके भी इससे कहीं बड़ी बैठती है। बताईए अब क्या करूँ। मूर्तिकार हार मानने वाला नहीं था। राजधानी में अन्ने सभी तैयारियां चल रही थी। जॉर्ज पंचम की लाट को मल कर नहला, रोगन कर तैयार कर दी गई थी। सिर्फ नाक ना होने के कारण बड़े-बड़े हुकामों में खलबली मची हुई थी। इधर मूर्तिकार ने फिर शर्त दोहराई। उसने क्या शर्त रखी। उसने इस बार कहा कि कमरे के दरवाजे बंद कर दे। जिसमें कमेटी बैठी हुई थी। मूर्तिकार ने एक नई योजना पेश की। नाक लगाना एकदम जरूरी है। इसलिए मेरी राय है कि 40 करोड में से कोई एक जिंदा नाक काटकर लगा दी जाए। उस समय हमारे देश की अबादी कितनी थी? 40 करोड। मूर्तिकार की इस नई सलाह को सुनकर सननाटा चा गया। सबको परिशान देखकर मूर्तिकार ने कहा आप लोग घवराते क्यों हैं? यह काम मेरे उपर छोड़ दीजिए। नाक चुनना मेरा काम है। आपकी सिर्फ इजाज़त चाहिए। कानाफूसी कर मूर्तिकार को इजाज़त दे दी गई। अखवार में सिर्फ इतना छपा कि नाक का मसला हल हो गया। और राजपत पर इंडिया गेट के पास वाली जॉर्ज पंचम की नाक की लाट की नाक लग गई है। मूर्ति के आसपास का तलाब सुखा कर और साफ कर ताज़ा पानी डाल दिया गया। जिसमें जिंदा लगाई जाने वाली नाक सूख न जाए। अब वहाँ पर क्या किया गया। उन्होंने एक वहाँ पर क्या किया तलाब बना दिया। क्यों कि जो जिन्दा आदमी की नाक वहां पर लगाई जाएगी उसको पानी चाहिए नमी चाहिए ताकि वह सूख ना जाए रानी के आने का दिन नजदीक आता जा रहा था मूर्तिकार खुद बताए हल से परिशान था उसने फिर जिन्दा नाक लाने के लिए कमेटी से कुछ और मदद मांगी उसे मदद यह कहते हुए दे दी गई कि उस दिन हर हालत में नाक लग जानी चाहिए वह दिन आ गया और जॉर्ज पंचम की नाक लग गई सभी अखवारों में खबरें छपी कि जॉर्ज पंचम को जिन्दा नाक लगाई गई है यानि ऐसी नाक जो कतई पत्थर की नहीं लगती अगले दिन क्या हुआ जेस दिन जॉर्ज पंचम के बुथ पर जिन्दा नाक लगाई गई उस दिन देश में किसी उधगाटन की खबर नहीं थी किसी ने कोई फीता नहीं काटा, कोई रीबन नहीं काटा, कोई सारवजनिक सभा नहीं हुई, कहीं किसी का अभिनंदन नहीं हुआ और कोई मान पत्र भेंट करने की नोबित भी नहीं आई, किसी हवाई अडिया स्टेशन पर स्वाग समारो नहीं हुआ अखवार में किसी का चित्र नहीं छपा सब अखवार खाली थे पता नहीं ऐसा क्यों हुआ तो यहाँ पर कहानी हमारी खतम होती है नाक तो सिर्फ एक चाहिए थी और वह भी किसके लिए? एक भुत्त के लिए, एक मृत्त मूर्ती के लिए और वहाँ पर नाक किसकी लगाई गई एक जिन्दा इनसान की तो यह है हमारे देश के लोगों की मानसिक्ता उसी पर व्यंग्य करते हुए कमलेश्वर जी ने यह कहानी लिखी है कि कई बार इनसान दिखावे में बहुत बड़ी गलतियां कर बैठता है और वहे खुशामद करने वाला चाप लूस कहलाने वाला मानसिक्ता को लेकर दूसरों के सामने उभर कर आता है तो बच्चो चाहें अंग्रेज यहां से चले गए हमें अपनी मानसिक्ता को बदलना होगा हमें गुलामी की मानसिक्ता को बदलना होगा हमें यह सोच को बदलना होगा कि वे हमारे से बेहतर हैं जबकि हमें यह सोचना होगा कि हम सबसे बेहतर हैं और बेहतर करके दिखाना होगा. धन्यवाद. कमलेश्वर का जन्म सन 1932 में मैंनपुरी उत्तर प्रदेश में हुआ. इलहाबाद विश्विद्याले से उन्होंने एमी किया. दूरदर्शन के अतिरिक्त महानी देशक के पद पर कार्य करने वाले कमलेश्वर ने कई पत्र-पत्रिकाओं का संपाधन भी किया, जिनमें सारिका, दैनिक जागरण और दैनिक भासकर प्रमुख हैं. सहित्य अकादेमी पुरसकार से पुरसकृत कमलेश्वर को भारत सरकार ने पद्म भूशन से भी सम्मानित किया. 27 जन्वरी 2007 को दिल का दौरा पढ़ने से उनका निधन हो गया. नई कहानी आंदोलन के अगुआ रहे कमलेश्वर की प्रमुख रचनाई हैं, राजा निर्बंसियां, खोई हुई दिशाएं, सोलहे छटों वाला घर, जिन्दा मुर्दे, जो कहानी संग रहे हैं. वही बात, आगामी अतीत, डाक बंगला, काली आंधी और कितने पाकिस्तान, जो की उपन्यास हैं. उन्होंने आत्मकथा, यात्रा वृत्तांत और संसमरण भी लिखे हैं. कमलेश्वर ने अनेक हिंदी फिल्मों, एवं टीवी धारावाहिकों की पट कथाएं भी लिखी हैं. कमलेश्वर की रचनाओं में तेजी से बदलते समाज का बहुत ही मार्मिक और समवेदन शील चित्रण है. आज की महानगरिय सभ्यता में मनुष्य के अकेले हो जाने की व्यथा को उन्होंने बखुबी समझा और व्यक्त किया है. प्रस्तुत है पाट जॉर्ज पंचम की नाक ये बात उस समय की है जब इंग्लेंड की रानी ऐलीजाबेथ दीती है. मैं अपने पती के हिंदुस्तान पधारने वाली थी. अखबारों में उनकी चर्चा हो रही थी. रोज लंदन के अखबारों से खबरे आ रही थी कि शाही दोरे के लिए कैसी कैसी तैयारिया हो रही है. रानी ऐलीजाबेथ का दर्जी परिशान था कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल के दोरे पर रानी कब क्या पहनेंगी? उनका सेकरेटरी और शायद जासूस भी उनके पहले ही इस महदीब का तुफ़ानी दौरा करने वाला था. आखिर कोई मजाग तो था नहीं, जमाना चूकी नया था. फौज फाटे के साथ निकलने के दिन बीथ चुके थे, इसलिए फोटोग्राफरों की फौज तयार हो रही थी. इंग्लेंड के अखबारों की कत्रा ने हिंदुस्तानी अखबारों में दूसरे दिन चिप की नजर आती थी, कि रानी ने एक ऐसा हलके नीले रंका सूट बनवाया है, जिसका रेश्मी कपड़ा हिंदुस्तान से मंगाया गया है, के करेब चार सो पौंड खर्चा उस सूट पर आया है. रानी एलिजाबेत की जन्म पत्री भी छपी, प्रिंस फिलिप के कारणा में छपे, और तो और उनके नौकरों, बावर्चियों, खान सामों, अंग रक्षकों की पूरी की पूरी जीवनिया देखने में आई, शाही महल में रहने और पलने वाले कुतों तक की तस्वीरें अखबारों में छप गए, बड़ी धूम थी, बड़ा शोर शराबा था, शंक इंगलेंड में बज रहा था, गूंज हिंदुस्तान में आ रही थी, इन खबरों से हिंदुस्तान में संसनी फैल रही थी, राजधानी में तहल का मचा हुआ था, जो रानी पांच हजार पहन कर पालम के हवाई यड़े पर उतरेगी, उसके लिए कुछ तो होना ही चाहिए, कुछ क्या, बहुत कुछ होना चाहिए, जिसके बावर्ची पहले महा युद्ध में जान हथेली पर लेकर लड़ चुके हैं, उसकी शान शौकत के क्या कहने, और वही रानी दिल्ली आ नई दिल्ली ने अपनी तरफ देखा और बेसाखता मुह से निकल गया, वह आए हमारे घर खुदा की रहमत, कभी हम उनको, कभी अपने घर को देखते हैं, और देखते देखते नई दिल्ली का काया पलट होने लगा, और करिश्मा तो ये था कि किसी ने किसी से नहीं कहा, और किसी ने किसी को नहीं देखा, पर सडकें जवान हो गई, बुढ़ापे की धूल साफ हो गई, इमारतों ने नाजनीनों की तरहां श्रंगार किया। लेकिन एक बड़ी मुश्किल पेश थी, वह थी जॉर्ज पंचम की नाक, नई दिल्ली में सब कुछ था, सब कुछ होता जा रहा था, सब कुछ हो जाने की उमीद थी, पर जॉर्ज पंचम की नाक बड़ी मुसीबत थी, नई दिल्ली में सब था, सिर्फ नाक नहीं थी। इस नाक की भी एक लंबी दास्त, इस नाक के लिए बड़े तहल के मची थे किसी वक्त, आंदोलन हुए थे, राजनीतिक पार्टियों ने प्रस्ताव पास किये थे, चंदा जमा किया था, कुछ नेताओं ने भाशन भी दिये थे, गर्मा गरम बहसे भी हुई थी, अखबारो की हर राजनीतिक आंदोलन में होता है, कुछ पक्ष में थे, कुछ विपक्ष में और ज्यादा तर लोग खामोश थे, खामोश रहने वालों की ताकत दोनों तरफ थी, यह आंदोलन चल रहा था, जोर्ज पंचम की नाक के लिए हत्यार बंद पहरेदार तैनात कर दिये पहुच गए, उन्हें शानों शौकत के साथ उतार कर अजायब घरों में पहुचा दिया गया, कहीं कहीं तो शाही लाटों की नाकों के लिए गुरिल्ला युद होता रहा, उसी जमाने में यह हादसा हुआ, इंडिया गेट के सामने वाली जोर्ज पंचम की लाट की नाक एक आएक गायब हो गई, हत्यार बंद पहरेदार अपनी जगह तैनात रहे, गश्त लगती रही और लाट की नाक चली गई, रानी आये और नाक ना हो, एक आएक परिशानी बढ़ी, बढ़ी सरगर्मी शुरू हुई, देश के खैर ख्वाहों की एक मीटिंग बुलाई कि किया जाए, वहां सबही सहमत थे कि अगर यह नाक नहीं है, तो हमारी भी नाक नहीं रह जाएगी, औघशिस्तर पर मश्वरे हुए, दिमाग खरोचे गए, और यह तै किया गया कि हर हालत में इस नाक का होना बहुत जरूरी है, यह तै होते ही एक मूर्तिकार को हक्म दि कि वह फौरन दिल्ली में हाजिर हो। मूर्तिकार यो तो कलाकार था पर जरा पैसे से लाचार था। आते ही उसने हुकामों के चेहरे देखे। अजीब परिशानी थी उन चेहरों पर। कुछ लटके, कुछ उदास और कुछ बदहवास थे। उनकी हालत देखकर लाचार कलाकार की आँखों में आँसु आ गए। तब ही एक आवाज सुनाई दी। मूर्तिकार, जॉर्ज पंचम की नाक लगानी है। मूर्तिकार ने सुना और जवाब दिया। नाक लग जाएगी। पर मुझे यह मालूम होना चाहिए कि यह लाट कब और कहां बनी थी। इस लाट के लिए पत्थर कहां से लाया गया था। सब हुकामों ने एक दूसरे की तरफ ताका, एक की नजर ने दूसरे से कहा कि यह बताने की जिम्मेदारी तुम्हारी है। खेर, मसला हल हुआ, एक क्लर्क को फोन किया गया और इस बात की पूरी छानबीन करने का काम सौप दिया गया। पुरा तत्व विभाग की फाइलों के पेट चीरे गए, पर कुछ भी पता नहीं चला। क्लर्क ने लौट कर कमेटी के सामने कापते हुए बयान किया, सर, मेरे खता माफ हो, फाइलें सब कुछ हजम कर चुकी है। हुकामों के चेहरों पर उदासी के बादल चा गए। एक खास कमेटी बनाई गई और उसके जिम्में यह काम दे दिया गया कि जैसे भी हो यह काम होना है और इस नाक का दारोमदार आप पर है। आखिर मूर्तिकार को फिर बुलाया गया, उसने मसला हर्ल कर दिया। वह बोला पत्थर के किस्म का ठीक पता नहीं चला, तो परिशान मत हो ये, मैं हिंदुस्तान के हर पहाड़ पर जाऊंगा और ऐसा ही पत्थर खोज कर लाऊंगा। कमेटी के सदस्यों के जान में चाना है। सभापती ने चलते चलते गर्व से कहा, ऐसी क्या चीज है जो हिंदुस्तान में मिलती नहीं। हर चीज इस देश के गर्व में छिपी है, जरूरत खोज करने की है। खोज करने के लिए मेहनत करनी होगी और इस मेहनत का फल हमें मिलेगा आने वाला जमाना खुशहाल होगा मुर्तिकार हिंदुस्तान के पहाड़ी प्रदेशों और पत्थरों के खानों के दोरे पर निकल पड़ा कुछ दिन बाद वह हताश लोटा उसके चेहरे पर लानत बरस रही थी उसने सिर लटका कर खबर दी हिंदुस्तान का चप्पा चप्पा खोज डाला पर इस किसम का पत्थर कहीं नहीं मिला यह पत्थर विदेशी है सभापती ने तैश में आकर कहा लानत है आपकी अकल पर विदेशों की सारी चीज़े हम अपना चुके हैं दिल दिमाग तौर तरीके और रहन सेहन जब हिंदुस्तान में बॉल डांस तक मिल जाता है तो पत्थर क्यों नहीं मिल सकता मूर्तिकार चुप खड़ा था सहसा उसकी आँखों में चमका गई उसने कहा एक बात मैं कहना चाहूँगा लेकिन इस शर्त पर कि यह बात अखबार वालों तक ना पहुँचे सफापती की आँखों में भी चमक आई चपरासी को हुक्म हुआ और कमरे के सब दर्वाजे बंद कर दिये गए तब मूर्तिकार ने कहा देश में अपने नेताओं की मूर्तियां भी है अगर इजाज़त हो और आप लोग ठीक समझें तो मेरा मतलब है तो जिसकी नाक इस लाट पर ठीक बैठे उसे उतार लाया जाए सब ने सब की तरफ देखा सब की आँखों में एक शण की बदहवासी के बाद खुशी तेरने लगी सभापती ने धीमे से कहा लेकिन बड़ी होशियारी से और मूर्तिकार फिर देश दौरे पर निकल पड़ा जौर्ज पंचम की खोई हुई नाक का नाप उसके पास था दिल्ली से वह बंबाई पहुचा दादा भाई नोरो जी गोखले तिलक शिवा जी कौवस्ची जहागीर सब की नाके उसने टटूली नापी और गुजरात की ओर भागा गांधी जी, सर्दार पटेल, विठल भाई पटेल, महदेव देशाई की मूर्तियों को परखा और बंगाल की ओर चला गुरुदेव रविंद्रनाथ, सुभाष चंद्रबोस, राजा राम मोहन राय आदी को भी देखा नाप जोख की और बिहार की तरफ चला बिहार होता हुआ उत्तर प्रदेश की ओर आया चंद्रशेकराजाद, बिस्मिल, मोतिलल नहरू, मदन मोहन मालविये की लाटों के पास गया घबराहट में मदरास भी पहुँचा सत्यमूर्ति को भी देखा और मैसूर केरल आदी सभी प्रदेशों का दोरा करता हुआ पंजाब पहुचा लाला लाजपत राय और भगत सिंकी लाटों से भी सामना हुआ आखिर दिल्ली पहुचा और उसने अपनी मुश्किल बयान की पूरे हिंदुस्तान की परिक्रमा कराया सब मूर्तियां देखाया सब की नाकों का नाप लिया पर जॉर्ज बंचम की इस नाक से सब बड़ी निकली सुनकर सब हताश हो गए और जुन्जलाने लगे मूर्तिकार ने धाडस बंधाते हुए आगे कहा सुना है कि बिहार सेक्रेटरियेट के सामने सन 42 में शहीद होने वाले बच्चों की मूर्तियें इस्थापित है शायद बच्चों की नाक ही फिट बैठ जाए यह सोच कर वहां भी पहुँचा पर उन बच्चों की नाकें भी इससे कहीं बड़ी बैठती है अब बताइए मैं क्या करूँ राजधानी में सब तयारियां थी जॉर्ज पंचम की लाट को मल मल कर नहलाया गया था रोगन लगाया गया था सब कुछ हो चुका था सिर्फ नाक नहीं थी बात फिर बड़े हुकामों तक पहुँची बड़ी खलबली मची अगर जॉर्ज पंचम के नाक ना लग पाई तो फिर रानी का स्वागत करने का मतलब यह तो अपनी नाक कटाने वाली बात हुई लेकिन मूर्तिकार पैसे से लाचार था यानि हार मानने वाला कलाकार नहीं था एक हैरत अंगेज ख्याल उसके दिमाग में कौन था फिर बंद हुए और मूर्तिकार ने अपनी नई योजना पेश की चूंकि नाक लगना एकदम जरूरी है इसलिए मेरी राय है कि 40 करोड में से कोई एक जिन्दा नाक काट कर लगा दी जाए बात के साथ ही सनाटा चा गया कुछ मिंटों की खामोशी के बाद सभापती ने सब की तरफ देखा सब को परिशान देखकर किसी कारिय और धेरे से बोला आप लोग क्यों घबराते हैं यह काम मेरे उपर छोए अच कचाया चौक उठना भोचका होना चाहिए कानाफूसी हुई और मूर्तिकार को एजाज़त दे दी गई अखबारों में सिर्फ इतना छपा कि नाक का मसला हल हो गया है और राजपत पर इंडिया गेट के पास वाली जॉर्ज पंचम की लाट के नाक लग रही है नाक लगने से पहले फिर हत्यार बंद पहरेदारों की तैनाती हुई मूर्तिके आसपास का तालाब सुखा कर साफ किया गया उसकी रवाब निकाली गई और ताजा पानी डाला गया ताकि जो जिन्दा नाक लगाई जाने वाली थी वहें सूखने न पाए इस बात के खबर जनता को नहीं थी यह सब तैयारियां भीतर भीतर चल रही थी रानी के आने का दिन नजदीक आता जा रहा था मूर्तिकार खुद अपने बताए हल से परिशान था जिन्दा नाक लाने के लिए उसने कमेटी वालों से कुछ और मदद मांगी वह उसे दी गई लेकिन इस हिदायत के साथ कि एक खास दिन हर हालत में नाक लग जानी चाहिए और वह दिन आया जौर्ज पंचम के नाक लग गई सब अखबारों ने खबरे छापी कि जौर्ज पंचम के जिन्दा नाक लगाई गई है यानि ऐसी नाक जो कताई पत्थर की नहीं लगती लेकिन उस दिन के अखबारों में एक बात गोर करने की थी उस दिन देश में कहीं भी किसी उदघाटन के खबर नहीं थी किसी ने कोई फीता नहीं काटा था कोई सार्वजनिक सभा नहीं हुई थी कहीं भी किसी का अभिनंदन नहीं हुआ था कोई मान पत्र भेट करने की नौबत नहीं आई थी किसी हवाई अड़े या स्टेशन पर स्वागत समारोहों नहीं हुआ था किसी का ताजा चित्र नहीं छपा था सब अख़बार खाली थे पता नहीं ऐसा क्यों हुआ था नाक तो सिर्फ एक चाहिए थी और वह भी बुद्ध के लिए प्रश्न अभ्यास 1. सरकारी तंत्र में जॉर्ज पंचम की नाक लगाने को लेकर जो चिंता या बदहवासी दिखाई देती है वह उनके किस मानसिकता को दर्शाती है 2. रनी एलिजबेद के दरजी की परिशानी का क्या कारण था उसकी परिशानी को आप किस तरहे तर्ग संगत ठहराएंगे 3. और देखते ही देखते नई दिल्ली का काया पलट होने लगा नई दिल्ली के काया पलट के लिए क्या क्या प्रयत्न किये गए होंगे 4. आज की पत्रकारिता में चर्चित हस्तियों के पहनावे और खान पान संबंधी आदतों आदी के वर्णन का दोर चल पड़ा है कव इस प्रकार की पत्रकारिता के बारे में आपके क्या विचार है कव इस तरहे की पत्रकारिता आम जनता विशेश कर युवा पीड़ी पर क्या प्रभाव डालती है पांच जॉर्ज पंचम की लाट की नाक को पुने लगाने के लिए मूर्तिकार ने क्या-क्या यतन किये छे प्रस्तुत कहानी में जगह-जगह कुछ ऐसे कथन आए हैं जो मौझूदा व्यवस्था पर करारी चोट करते हैं उदहरण के लिए फाइलें सब कुछ हजम कर चुकी हैं सब हुक्कामों ने एक दूसरे की तरफ ताका पाठ में आए ऐसे अन्य कथन चाट कर लिखिए नाक मान सम्मान वा प्रतिष्ठा का द्यो तक है यह बात पूरी व्यंग्य रचना में किस तरह उभर कर आई हैं लिखिए आठ जॉर्ज पंचम की लाट पर किसी भी भारतिय नेता यहां तक कि भारतिय बच्चे की नाक फिट ना होने की बात से लेखक किस ओर संकेत करना चाहता है नौ अखबारों में जिन्दा नाक लगने की खबर को किस तरह से प्रस्तुत किया दस नई दिल्ली में सब था सिर्फ नाक नहीं थी इस कथन के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहता है ग्यार है जौर्ज पंचम की नाक लगने वाली खबर के दिन अखबार चुप क्यों थे शब्द अर्थ बेसाखता स्वाभाविक रूप से नाजनीनों कोमलांगी लाटों खंभा मूर्ती खेर ख्वाहूं भलाई चाहने वाले किसी कारिय के होने या ना होने की पूरी जिम्मेदारी कार्यभार अच कचाया चौक उठना बहुंचका होना अभी आप सुन रहे थे पार्थ दो जोर्ज पंचम की नाक